नमस्कारम sadhguru. हाल ही में साधनापद कार्यक्रम की घोषणा की गई, जिसमें छह महीने तक आश्रम में रहना है। मेरे कुछ दोस्त इसमें हिस्सा लेना चाहते हैं। क्या आप इसके बारे में थोड़ा विस्तार से बता सकते हैं?
देखिए, आपके कई दोस्त, वो जो भी हैं, छह महीने तक चौबीसों घंटे की साधना के लिए तैयार नहीं होंगे। इसलिए हम व्यक्तिगत जरूरतों के अनुसार इसकी रूपरेखा तैयार करेंगे। हम उन्हें देखकर फिर तय करेंगे। हो सकता है कि पहले एक महीने हर कोई एक जैसी साधना करे, मगर उसके बाद हम तय करेंगे कि किसे कितना करना है। सिर्फ आंखें बंद करके बैठना और कुछ करना ही साधना नहीं है। काम करना सीखना भी साधना है। कम से कम संघर्ष के साथ लोगों के साथ रहना सीखना भी साधना है। यह बहुत महत्वपूर्ण है। भले ही आप अधिक से अधिक ध्यान कर रहे हो, लेकिन अगर आप बाहर कांटों से भरे हैं और चलते फिरते हैं, तो कुछ समय बाद दूसरे लोग ये पक्का करेंगे कि आपका ध्यान काम न करे। उन लोगों को कम मत समझिए। हाँ, अपने आसपास के लोगों को कम मत समझिए। अगर आप हर समय कांटों के साथ घूमेंगे कि मैं ऐसा साधक हूं, तो लोग ये पक्का कर देंगे कि आपका ध्यान कुछ समय बाद काम करना बंद कर दे। इसलिए साधना का मतलब ये भी है कि आप कम से कम टकराव के साथ दुनिया में चले फिरें। मैंने कई बार ये बात कही है। सुदूर पूर्व की एशियाई संस्कृतियों में एक आत्मज्ञानी प्राणी को हमेशा एंची कहा जाता है। एंची का मतलब है एक गोला या वृत्त। आपकी कार और बाकी दूसरी गाड़ियों के पहिए गोल होते हैं। क्यों? क्योंकि ये आकार कम से कम रुकावट के साथ चलता है। तिकोना पहिया निश्चित रूप से कहीं अधिक भड़कीला लगेगा। हेलो, अपनी कार को देखिए, कैसी दिखेगी वो। मगर हमें कम से कम रुकावट चाहिए। इसलिए यह बहुत महत्वपूर्ण है कि जब आप दुनिया में चलें फिरें तो आप कम से कम रुकावट के साथ चलें, वरना बाहरी स्थितियां बाकी के सारे जीवन आपको व्यस्त रखेंगी। अगर आप यहां थोड़ा टकराव पैदा करते हैं तो आप देखेंगे कि यह टकराव आपको बाकी की सारी जिंदगी व्यस्त रखेगा। यह आपको किसी और चीज पर ध्यान नहीं लगाने देगा। इसलिए साधना का मतलब यह भी होता है, तो वो अलग-अलग पहलुओं में स्वयं सेवा करेंगे, वो स्कूलों में काम करेंगे, वो नदियों पर काम करेंगे, वो बहुत सारी चीजें करेंगे, मगर इन सभी चीजों का आपके विकास के लिए साधना की तरह इस्तेमाल किया जाएगा। छह महीने में शारीरिक तौर पर आपको अधिक मजबूत और अधिक युवा होना है। मानसिक तौर पर आपको अधिक तेज और कहीं ज्यादा स्थिर होना है। भावनाओं के स्तर पर आपको बहुत स्पष्ट होना है।
ऊर्जा के स्तर पर आपको तीव्र और स्थिर होना है। हम दुनिया में इस तरह के लोगों को लाना चाहते हैं। ये लोग यहाँ आकर आश्रम में हमेशा के लिए नहीं रहने वाले, मगर हम आश्रम के दरवाजे खोलना चाहते हैं ताकि यहाँ छह महीने रहने के बाद जब वो वापस जाएँ तो वो अधिक स्थिर और स्पष्ट और समझदार जीवन के रूप में वापस जाएँ। ये बहुत महत्वपूर्ण है। स्पष्टता और स्थिरता, ये दोनों चीजें मानव जीवन के लिए बहुत जरूरी हैं कि आप चीजों को साफ-साफ देख सकें और स्थिर हों। स्थिरता का अभाव मानव जाति को जबरदस्त रूप से नुकसान पहुँचा रहा है। इतनी समझदारी, इतनी प्रतिभा, इतनी योग्यता बस बर्बाद हो रही है क्योंकि लोगों में स्थिरता नहीं है, संतुलन नहीं है। सबसे बढ़कर संतुलन सबसे महत्वपूर्ण है। जब आपके अंदर संतुलन होता है, आपके पास आजादी होती है। आप पहली बार साइकिल चला रहे हैं, आप कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अगर आपका संतुलन अच्छा है, आप हाथ छोड़कर भी चला सकते हैं, सीटी भी बजा सकते हैं और बहुत सारी चीजें कर सकते हैं, है ना? हेलो?
Balance gives you freedom.
संतुलन आपको आजादी देता है। ऐसा ही आपके मन, आपके शरीर, आपकी ऊर्जा और हर चीज के साथ है। अगर ये संतुलित है तो आप काफी आजादी के साथ चीजें कर सकते हैं, अपने जीवन को जैसे चाहे वैसे जी सकते हैं। इसलिए हम ये देखना चाहते हैं कि जो लोग बड़े उद्योगों में काम कर रहे हैं, जो लोग सरकार में हैं, जो लोग महत्वपूर्ण पदों पर हैं, वो छह महीने की छुट्टी लें और अपने विकास पर ध्यान केंद्रित करें। स्पष्टता और संतुलन, अगर ये दोनों चीजें होती हैं तो हमारे पास बेहतर इंसान और बेहतर दुनिया होगी निश्चित रूप से। साधना पद का यही मकसद है। कुछ लोग मुझसे पूछ रहे थे कि अगर मैं अपनी कंपनी से छुट्टी लेना चाहूं तो क्या आप मुझे सर्टिफिकेट देंगे? मैं सर्टिफिकेट दे दूँगा। कागज का एक टुकड़ा देने में क्या समस्या है? मैंने कभी अपने सर्टिफिकेट नहीं लिए, मेरे लिए वो कोई मायने नहीं रखते। लेकिन अगर किसी कंपनी के लिए वो मायने रखते हैं तो हम आपके लिए एक सर्टिफिकेट बना देंगे। मगर अहम बात यह है कि क्या आप अपने जीवन में थोड़ी अधिक स्पष्टता और संतुलन ला पाए हैं? यह अहम है। एक जीवन के रूप में आप कितने असरदार होंगे, यह मुख्य रूप से इससे तय होता है कि आपके अंदर किस स्तर की स्पष्टता है और आपके अंदर कितना संतुलन है। इससे आपको मनचाहे तरीके से इस जीवन को पार करने की आजादी मिलेगी, वरना आप स्वाभाविक रूप से खुद को अपने बक्से में बंद कर लेंगे।